वेल्कम क्याला दोस्तों उम्मीद करते हूं बढ़े हो सब तो भाई आज की वीडियो लाम है केदानाथ ट्रिप के ओपर रिसेंटली जाए केदानाथ के कपाट दुबारे खुलने वाले है एपरेल की 17 डेट को तो इससे पहले मैंने केदानाथ के एक सोलो ट्रिप करे थी न नहीं बताया था इसलिए आज मैं वीडियो बना रहा हूं बहुत सो लोग ने कमेंट करके पूछा था कुछ ने फोन भी करा था एक दो भाई ने तो इसलिए मैं आज ये वीडियो बना रहा हूं इस वीडियो में मैं केदाना ट्रिप की पूरी गाइड आप से शेयर यह को जिसमें चैनल को सब्सक्राइब निकारा सब्सक्राइब कर देना लाइक शेयर कमेंट मार देना वीडियो को तो भवी सबसे पहले बात करते हैं रूट की रूट में जो बंद्धा को सटार्ट करेंगा ट्रिप अपनी प्लेण से रहे गाया यानि की डेली मिरट से तो प्लें से स्टार्ट करते हुए सबसे पहले जाओगे भाई आप रिशीकेश और रिशीकेश से फिर नेक्स्ट आ लुपियाग होना परियाग है अबहुत बटविए पार्किं पर्कीघ करना पड़ेगा। परृपी से बाइब स्पायाज होना है वह पार्किंग करना प Cherry के बमेर, $50,000. लेना पड़ेगा तो पाँच किलोमेटर की लेकिन तरासदी के बाद एक नया ट्रैक बनाया गया था जिसकी लेंथ एप्रोक्स 22 किलोमेटर है ऑलागि उसकी कम भी हो सकती है अगर आप डारेक्ट मॉण्टेन पर ट्रेक कर रहे हो शोटकट ले लेकर ठीक है तो भाई ट्रेक करने के बाद 22 किलोमेटर आप सीद़ा पहुच जाओगे केदाना टेम्पल पे ठीक है और केदाना टेम्पल से दो किलो मिल्ट नीचे एक बेस कैम भी है तो ये तो हो गया भाई इसको पूरा रूट अब बात करते हैं आपको अपनी ट्रिप कैसे कवर करनी है तो मैं आपको एसला दूँगा कि अपना जो प्लेइन एरिया है मेरे डेली से लेकर रिशी केस तक का उसको आप अपना रात र दा सकते हैं रूद प्रियाग तक या फिर क्या वलते हैं उखीमत तक या फिर गुप्ट एस्स तक या फिर सोन प्रियाग तक भी तो आप में पहुर्यक कीरताए कि आपको इन कितनी पीड़े तुम आपको इसे सोन प्रियाग से पहले बाइक साटर कर देaking नह現在 और अधू पर यह तकरीब और आठकेम करते हैं उससे ज्दिंट करता है आप कैसे कर रहे हो ठीक है जब आपनी ट्रेक करें तो उसमें सबसे अपना breakfast अच्छे से करके चले और खाना अपना साथ मेले जाए कुछ चोकलेट एनर्जी ड्रिंक्स जो भी है और उसके अलावा ट्रैक आपको ना जादे तेज करना जाना जाना जादे दीरे करना बिल्कुल average जिस स्पीड पे enjoy करते हुए complete करना है और फानली आप ट्रैक कंप्लीट कहां इसके बीच में ट्रैक में जाए कुछ शोटकट अविलेबल है पहाड़ पर डिरेक्ट चंडने के तो अगर आपको लोंग रूट नहीं लेना आप शोटकट से भी जा सकते हो तो नहीं है केदाना टेंपल पे तो केदाना टेंपल पे अगर आप रीच नहीं भी कर पाए आंधिर अगर से पहले तो आप बेसकेम में स्टी ले सकते हैं बेस कैम में कोई होटेल से अविलेबल नहीं है तो वहाँ पे जो है सिर्फ टेंट अविलेबल है उसमें आपको स्लीपिंग बैक दे जायाएगा तीन सो रुपे उसका चार्ज है और आपको फिर टेंट में वहाँ अपनी रात बुजार सकते हैं कैम्पिंग भी आपके एक तरह से हो जाएगी अगर आपको करनी है बेस कैम में एविलेबल है वो उसके अलावा अगर आप सीधा जो है केदानाद टेंपल चलेगे तो होटेल रूम एविलेबल है और उनका चार्ज है एप्रोक्स नो सो रुपे पर बैड तो पांच आदमी सो जाओ दर्शन आप नहीं कर सकते कि दर्शन सुबह के टाइम होते हैं अब नेक्स्ट डे आपको क्या करना है सुबह उठते ही सबसे पहले दर्शन करने है ना दो के उसके बाद आसपास का एरिया जो है उसे एकस्प्रोर कर सकते हो आप हराम से तसली से अब कुछ लोग क पास का एरिया एक्सपोर्ट करो फोटोस किलिक करो जो भी है नेटवर्क आता है काफ़ी अच्छे एरटल जियो दोनों के ज्याद अच्छा आते हैं तो सब चीज एविलेबल है हमाँ पर एक दिन पूरा अपना स्टे तसलिए से करो और उसके बाद नेक्स्ट डे आप ट्रैक डाउन कर सकते हैं कब करें आप ट्रैक डाउन सुवे सुबे निकलने को तो चार बजे भी निकल सकते हैं सुवे सुबे लेकिन साथ आठ तक आप ट्रैक डाउन अपना स्टार्ट कर दे और नीचे गोरिकॉन वापिस आके अपना सोन प्रयाक से फि कम भी लग सकते हैं आपके आराउंड चाहते हो क्या आपका खाने का लाइफ स्टाइल कैसा है उसे दाफिर बेंड करेगा और इससे कम मुश्किल होगा तो 6000 आप एक एवरेज बजट मानके चले पूरी केदाना ट्रिप का अच्छी ट्रिप का ठीक है और अब बात करते हैं आ हैं वह हेलिकॉप्टर से ले सकता है तो हेलिकॉप्टर हो खच्र का दोनों का प्राइज सेम है वह सेमहं है उल्मौस्ट पच्चीस रुपए एक साइड सा पड़ता जो तो 25 में आपका ट्रैक पूरा कम्प्लीट करा देंगे में ऊपर ऊपर का इन दौनों में सा कर चोईस आपको 10-15 मिनिट में उससे पहले ही शायद आपको नीचे से जो है ऊपर तक केदना टैंपल पे लेंड करा देगा है तो आपका सारा टाइम बच जाएगा और कोई एक्जोस्स नहीं होगी हाला कि ट्रेक डाउन करते से में आपको कहूंगा कि आप पैदल ही आए क्योंकि ट् प्राइस चार्ज, रूट, स्टे कैसे कैसे करना आपको और कैसा एक्सपिरियंस मेरा एक्सपिरियंस बहुत अच्छा रा केदना टैंपल का और 16-17 तारिक को अभी खुलने वाले है 15-16 को जो डोली उपर जाएगी गोरिकुन से और 16-17 को जो है कपाट खुल जाएंगे और पूछना है तो आप कमेंट करके नीचे मुझसे पूछ सकते हो और इसके अलावा इस वीडियो के बाद आप मेरी पूरी केदानाथ की व्लोग सीरीज भी चेक कर सकते हो जिसे मैंने सिनेमेटिक वीडियो और व्लोगिंग करी है तो उसको जुरूर देखके जाना चैनल को स क्यादना पर तो उसके लिए आप नवंबर के महीने महीं जाए नवंबर के फर्स्ट वीक में गया था मैं और तभी स्नौफोल यह स्टार्ट हो गए थी और दिवाली के आसपास जब कपार्ट बंद होता है भाई दूश्य दूश्य दिन होता है उससे पहले अगर आपनी प्लैन करेंगे तो आपको स्नौफोल गारेंटी से क्यादना टेंपल पर मिलेगी मिलेगी तो यह उन लोगों के लिए था जो पूछ रहे थे कि भाई स्नौफोल कपड़ती है क्यादना टेंपल पर अचा बाई तो रूट से रिलेटेड अभी एक अपडेट मुझे और दे पर शेटना ट्रिप पर तो मैं आपको रिक्रमेंड करूंगा कि उस रूट को ना पकड़े क्योंकि उस पर काया पिंचर होने की संभावना है और बीच में उसके कोई ऐसे कोई सर्विस वाला भी एविलेबल नहीं आगर पिंचर हो गया तो इसलिए उसका दूसरा रूट पकड़ सकते हो आप रिसी केस से देव परियाक के लिए एक दूसरा रूट जाता है चंबा से होते हुए तो वह आपको अपरोक्स 30-30 किलोमेटर फालतू पड़ेगा लेकिन हाइवे काफी अच्छा है तो उस हाइवे को आप पकड़ सकते हो जब आप रिसी केस से भी पू कर दो आप